इस साप्ताहिक वीडियो के अंतर्गत हम 2022 के 7 January तक का import important current affair one liner के माध्यम से प्रस्तुत करेंगे, जो किसी भी एग्जाम में आपको काफ़ी मदद करेगा, खासकर BPSC, BSSC, CDPO इत्यादि एग्जाम। इसमें आप उन टॉपिक को भी अच्छे से समझ सकते हैं जो इम्पोर्टेंट है। ज़्यादा ना देर करते हुए चलते हैं प्रथम से रिलेटेड। तो देखिए, फ्लोरिना बीमारी का प्रथम मामला किस देश में जो है दर्ज किया गया? तो इसका आंसर होगा इजराइल में जो है फ्लोरिना बीमारी का प्रथम मामला जो है दर्ज किया गया। अब दूसरा है, उपराष्ट्रपति के रूप में वेंकैया नायडू द्वीपों की पहली आधिकारिक यात्रा कहाँ की की? मतलब किस द्वीप की जो है पहली आधिकारिक यात्रा की है पहली बार? तो इसका आंसर हो जाएगा लक्षद्वीप। अब तीसरा है, किस देश ने 1 January 2022 को 1990 के बाद पहली बार निकारागुआ में अपना दूतावास खोला? मतलब बोल रहा हुआ कौन सा देश देश है जो निकारागुआ में 1990 के बाद जो है पहला जो है अपना दूतावास खोला? तो इसका आंसर हो जाएगा चीन हो जाएगा। अब चौथा है, ब्रिटेन का सबसे प्रतिष्ठित सम्मान पाने वाले प्रथम मैरिड कपल कौन बन गए हैं? तो जैसन कैनी और लारा जो है ये जो है ब्रिटेन का सबसे प्रतिष्ठित सम्मान पाने वाले प्रथम मैरिड कपल बन गए हैं। अब पांचवा है, प्रथम काशी फिल्म महोत्सव का आयोजन कहाँ हुआ? तो प्रथम काशी फिल्म महोत्सव का आयोजन जो हुआ है काशी में ही हुआ है, रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर में। और किस तारीख को हुआ है? तो 27 से 29 दिसंबर 2021 के बीच जो है यह जो है आयोजन हुआ है। अब देखिए छठा है, उत्तर प्रदेश की पहली खेल यूनिवर्सिटी का आधारशिला पीएम मोदी ने कब रखी? तो इसका आंसर हो जाएगा क्या होगा? तो मेरठ में जो है इन्होंने रखी। कब? तो 2 January 2020 को। ये साठ सौ करोड़ का प्रोजेक्ट था और मणिपुर के बाद जो है देश का जो है दूसरा खेल यूनिवर्सिटी के रूप में जो है आधारशिला जो है रखी है। अब देखिए सातवां है, टेस्ला की जो है ऑटो पायलट कंपनी, उसके बोल रहे हैं कि पहले कर्मचारी प्रमुख कौन बने हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा क्या होगा? अशोक एलू स्वामी। अब आठवां है, पहल भारत में पहली बार 15 से 18 वर्ष की आयु के किशोरों के लिए कोविड टीकाकरण कब किया गया? तो इसका आंसर होगा 3 January 2022 को। और बिहार की अगर बात करें तो रितिका कुमारी को जो है बिहार में पहला टीका जो है इस चरण में जो है लगाया गया है। अब देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि ओएनजीसी की पहली महिला सीएमडी कौन बनी, चेयरमैन कौन बनी? तो इसका आंसर हो जाएगा अलका मित्तल। अब दसवां है, किस ऐप ने देश का पहला क्रिप्टो करेंसी सूचकांक आईसी फिफ्टीन जो है जारी की? तो इसका आंसर हो जाएगा क्या? तो क्रिप्टो सुपर ऐप जिसका नाम है क्या? तो क्रिप्टो वायर। अब देखिए ग्यारहवां है, यूके हेल्थ सर्विस ने किस तिथि को ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की पहली वर्षगांठ मनाई? पहली वर्षगांठ मनाई मतलब एक साल किसने पूरा किया? तो इसका आंसर हो जाएगा, कब हो जाएगा? तो 4 January 2022 को उन्होंने जो है वर्षगांठ मनाई है। बारहवां है, 3 लाख करोड़ डॉलर वाली दुनिया की प्रथम कंपनी कौन बनी है? तो एप्पल। एप्पल जो है 3 लाख करोड़ डॉलर वाली दुनिया की प्रथम जो है कंपनी बन गई है। अब देखिए 13 नंबर का क्वेश्चन है, दक्षिणी ध्रुव की अकेले दुर्गम यात्रा को पूरा करने वाली भारतीय मूल की प्रथम अश्वेत महिला कौन बनी है? तो इसका आंसर हो जाएगा हरप्रीत चंडी जो है यह बनी है। अब 14 नंबर का क्वेश्चन है, कोरोना के नए बहुरूप I H U की पहचान सर्वप्रथम हुई, मतलब किस देश में जो है कोरोना के नए जो रूप है जो चेंज करते रहते हैं अपने वेरिएंट, जो नाम है जिसका I H U, उसकी पहचान जो किस देश में हुई है? तो फ्रांस में हुई है। 15 नंबर का क्वेश्चन है, देश में ओमिक्रॉन से पहली मौत जो है किस राज्य में हुई? तो राजस्थान में जो है देश में ओमिक्रॉन से पहली मौत हुई है। अब देखिए, अमेरिकी नौसेना के किसी परमाणु वाहक विमान वाहक पोत की नेतृत्व करने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो कैप्टन एमी बॉर्नसिमर, उन्होंने जो है पहली महिला बनी है। अब है, विश्व में पहली बार भारत में नैनो तकनीक से बनी नैनो तरल यूरिया को किसने तैयार किया है? तो देखिए इसे जो है इफ्को ने तैयार किया है और इसे जो है उन्होंने जो लॉन्च किया था कब? 8 जुलाई 2021 को। लेकिन बिहार में पहली बार जो है उपयोग कब किया गया? तो 5 January 2022 को जो है बिहार ने जो है इसे जो है उपयोग किया है। अब देखिए देश का पहला ओपन रॉक म्यूजियम कहाँ बना है? तो देश का पहला ओपन रॉक म्यूजियम जो है तेलंगाना में बनाया है और इसके उद्घाटन कौन किए? तो केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह। और यह जो है सी एस I R के द्वारा जो है कहाँ बनाया गया है? तो राष्ट्रीय भूभौतिक अनुसंधान संस्थान परिसर में बनाया गया है और यह 6 January 2022 को जो है इसका जो है उद्घाटन किया गया। अब देखिए 19 नंबर का क्वेश्चन है, पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज बनी, कौन बनी है? तो आयशा मलिक जो है पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज बनी। और है बिहार में डीएनबी यानी कि डिप्लोमेट नेशनल बोर्ड का प्रशिक्षण कराने वाला प्रथम अस्पताल कौन होगा? तो मोतिहारी सदर अस्पताल जो है यह जो प्रथम अस्पताल होगा। देखिए 21 नंबर का है, 110 साल बाद किस न्यायालय में पहली बार संस्कृत में निर्णय दिया गया? तो झांसी कमिश्नरी मंडलायुक्त न्यायालय में। तो जितने भी प्रथम से रिलेटेड जो 7 January तक के जितने भी थे वो हो गया। अब आइए अगला देखते हैं। देखिए अंतर्राष्ट्रीय से जो इम्पोर्टेंट है वो हम डिस्कस करते हैं कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में गैर अस्थायी सदस्यों के तौर पर 2022 से 23 के कार्यकाल के लिए कार्यभार संभाला। किसने जो है कार्यभार संभाला? तो देखिए अल्बानिया, ब्राजील, गैबान, घाना और यूएई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात ने जो है कार्यभार जो है अपना संभाला है। अगर बात करें यूएनएससी में कुल कितने सदस्य वर्तमान में, तो एक सौ तिरानवे सदस्य जो है उसमें जो अभी शामिल है। अब दूसरा है संयुक्त राष्ट्र में 2022 के लिए सुरक्षा परिषद की आतंकवाद निरोधी समिति जो है गठित हुई है, उसके अध्यक्ष जो है कौन नियुक्त हुए हैं? तो देखिए ये जो है भारत के अस्थायी प्रतिनिधि भी हैं, टी एस तिरुमूर्ति को जो है संयुक्त राष्ट्र में 2022 के लिए सुरक्षा परिषद की आतंकवादी निरोधी समिति का जो है अध्यक्ष बनाया गया। तो ये इंपॉर्टेंट है। अब देखिए यूरोप संघ का अध्यक्ष जो है किसे बनाया गया है? यूरोपीय संघ का अध्यक्ष बोल रहा है तो फ्रांस को जो है अगले छह माह के लिए जो है इसे जो है बनाया है। अगर बात करें तो यूरोपीय संघ में जो अभी कुल जो है 27 देश जो है शामिल है। आइए अब अगला देखते हैं। राष्ट्रीय राजनैतिक हलचल जो होते हैं उससे रिलेटेड है कि किस देश में विगत दो वर्षों से लागू रात्रिकालीन कर्फ्यू हटाया गया 31 दिसंबर 2021 को। तो दक्षिण अफ्रीका में जो है विगत दो वर्षों से लागू रात्रिकालीन कर्फ्यू हटाया गया 31 दिसंबर 2021 को। अब है किस देश के प्रधानमंत्री अपने देश में तख्ता पलट के समझौते के उपरांत, मतलब तख्ता पलट हो गया फिर उसके बाद जो है समझौता हुआ था, उसके बाद जो वो दो माह तक जो है कार्यवाही जो है संभाले और लेकिन बाद में जो है इस्तीफा दे दिया, तो वो कौन सा देश है? तो सूडान है। और उसके प्रधानमंत्री किसने इस्तीफा दिया? तो अब्दुल्ला हमदोक ने 2 January 2022 को। अब देखिए है किस देश की राजधानी में प्रदर्शनकारी द्वारा सरकारी इमारत में आग लगाने के बाद आपातकालीन घोषित कर दिया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा कजाकिस्तान की राजधानी में जो अभी जो है प्रदर्शनकारी हुए हैं उसमें जो है सरकारी इमारतों में आग लगाया गया और उसके बाद जो है उस देश में जो है आपातकाल जो है घोषित कर दिया गया। आइए अब देखते हैं दूसरा राष्ट्रीय नियुक्ति से संबंधित है। रेलवे बोर्ड का नया अध्यक्ष व सीईओ किसे जो है नियुक्त किया गया है? तो विनय कुमार त्रिपाठी, या कहे तो भी के त्रिपाठी भी हम कह सकते हैं। इससे पहले कौन थे इस पद पर? तो इससे पहले जो है सुनीत शर्मा थे इस पद पर। और विनय कुमार त्रिपाठी को जो 1 January से 30 जून 2022 के लिए जो है इसे जो है नियुक्त किया गया। दूसरा है आईसीजी भारतीय तटरक्षक प्रमुख यानी कहे कि महानिदेशक जो है किसे नियुक्त किया गया? तो वी एस पठानिया को जो है नियुक्त किया गया। इससे पहले इस पद पर कौन थे? तो के नटराजन थे और उसी की जगह जो है वी एस पठानिया लिए और ये भी जो है 1 January से ही इसे जो है पदभार दिया गया। अब देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है बिहार के दृष्टिकोण से, बिहार के नए मुख्य सचिव कौन बनाए गए? तो आमिर सुबहानी को जो है बिहार के नए मुख्य सचिव जो है बनाए गए। इससे पहले कौन थे? तो त्रिपुरारी शरण थे इससे पहले। अब है बिहार के नए विकास आयुक्त किसे बनाए गए? तो अतुल प्रसाद को जो है बिहार के नए विकास आयुक्त जो है बनाए गए। अब है इंपोर्टेंट ओएनजीसी की अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक जो है किसे बनाया गया है? तो अलका मित्तल को जो है इसे जो है प्रबंध निदेशक बनाया है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि पहली महिला सीएमडी बनी है ये ओएनजीसी की पहली महिला सीएमडी बनी है।
अब है बिहार के पिछड़े वर्ग राज्य आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो न्यायमूर्ति संजय कुमार। कौन? न्यायमूर्ति संजय कुमार। अब है बिहार विधि सचिव किसे नियुक्त किया गया है? ज्योति स्वरूप श्रीवास्तव को। किसे? ज्योति स्वरूप श्रीवास्तव को। देखिए कोई योजना है अगर या कार्यक्रम है या कोई मिशन है, इसके बारे में अब हम देखेंगे। एक January 2022 को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि पीएम किसान योजना जिसे हम कहते हैं, उसकी कौन सी किस्त जो है जारी की गई? तो दसवीं किस्त जो है जारी की गई। अब देखिए पीएम किसान योजना क्या है, तो इसे जो है 2019 में जो है लागू किया गया था। इसका लक्ष्य है कृषि योग्य भूमि रखने वाले देश भर के सभी भूमिधारक किसान परिवारों के आय में सहयोग करना। और इसके तहत जो है क्या है, तो लाभार्थी किसान परिवार को छः हजार रुपये का आर्थिक मदद जो है हर साल दो हजार रुपये के तीन किस्तों में सीधे किसान के बैंक खाते में जो है डाली जाएगी। और एक January 2022 को जो है अगर बात करें तो इसके अलावा जो है इसी दिन तीन सौ इक्यावन एफ पी ओ किसान उत्पादक संगठन को चौदह करोड़ रुपए का अनुदान भी जो है जारी किया है। अब है देखिए एक January 2022 को 100 दिन का पढ़े भारत शिक्षा अभियान, क्या पढ़े भारत शिक्षा अभियान का शुभारंभ किसने किया? तो केंद्रीय शिक्षा एवं कौशल विकास मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने। और यह जो अभियान है कब से कब तक के लिए रहेगा? तो एक January 2022 से 10 अप्रैल 2022 तक। यहाँ पे मिस्टेक हो गया है, 20 लिखा गया है। अब देखिए इसका उद्देश्य क्या है, तो विद्यार्थी में शिक्षा का स्तर सुधारना, रचनात्मकता, महत्वपूर्ण सोच, शब्दकोश और बोल एवं लिख कर व्यक्त करने की क्षमता का विकास करना। अब देखिए ई नारी शक्ति ऋण योजना, यह जो है 2 January को जो है लागू किया गया। कहाँ पर? तो दक्षिण बिहार ग्रामीण बैंक के द्वारा बिहार में। और यह किसके लिए यह ई नारी शक्ति योजना है? तो महिलाओं के लिए है। अब है वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना के अंतर्गत चटपटा और स्वाद वाले मखाना, जिसका ब्रांड बनाया गया किंग मखाना, को किसने लॉन्च किया? तो केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री पशुपति पारस जो है ये जो है लॉन्च किया 3 January को। अब है मुख्यमंत्री कृषक फसल उपार्जन सहायता योजना, यह जो है कहाँ के सरकार द्वारा जो है लागू किया गया? तो यह जो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा जो है इसे जो है लागू किया। अब है मोदी जी द्वारा 4 January 2022 को त्रिपुरा में किस योजना एवं किस मिशन की शुरुआत की गई? तो त्रिपुरा ग्राम समृद्धि योजना। किस मिशन के? तो त्रिपुरा ग्राम समृद्धि योजना।
और विद्या ज्योति स्कूल परियोजना मिशन हंड्रेड, इसकी जो है ये दो योजना जो है इसे जो है शुरुआत की गई। अब है बिहार में नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत केंद्र प्रायोजित विद्यांजलि योजना के लागू होने की संभावना जो है कब तक है? तो मार्च 2022 तक जो है बताया गया है कि इसे जो है लागू कर दिया जाएगा। और विद्यांजलि योजना जो है कोई एक तरह से जो है एक मुहिम है जिसमें कि कोई भी, चाहे आप है सामर्थ्यवान व्यक्ति हैं, अगर किसी स्कूल से पढ़े हैं तो अगर आपके पास उतनी क्षमता है तो आप इसमें जो है अपनी जनभागीदारी के रूप में जो है अपनी तरफ से जो मदद कर सकते हैं, चाहे पढ़ा के दे सकते हैं, चाहे आर्थिक रूप से मदद दे सकते हैं, चाहे खेल से रिलेटेड अगर आपको इच्छा है तो कोई कुछ भी चीज़ जो है आप दे सकते हैं। तो यही जो है विद्यांजलि योजना है जो कि केंद्र सरकार द्वारा जो है नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत जो है इसे जो है लागू किया जाएगा मार्च 2022 तक। अब अगला है साहित्य अकादमी पुरस्कार। हालांकि ये दिसंबर का ही है लेकिन ये इम्पोर्टेंट है। देखिए साहित्य अकादमी पुरस्कार जो है नेशनल एकेडमी ऑफ लेटर्स द्वारा जो है दिया जाता है। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ चौवन में। और इसकी पुरस्कार राशि कितनी मिलती है इसमें? तो एक लाख रुपये जो है इसमें जो है मिलता है। अगर बात करें इंपॉर्टेंट पॉइंट तो आपको इसमें जो है दो तीन पॉइंट है उसे देखना है। जैसा कि हिंदी में जो है किसे दिया गया, वैसे जो ये पुरस्कार जो है अगर बात करें तो चौबीस क्षेत्र में मिलता है। कितने? तो चौबीस। देखिए चौबीस भाषा में जो है इसे जो है पुरस्कार ये जो है दिया जाता है। तो अगर बात करें तो हिंदी भाषा में, तो हिंदी भाषा में जो दया प्रकाश सिन्हा को जो यह जो है पुरस्कार दिया गया है। किसके लिए? तो नाटक सम्राट अशोक के लिए जो है इसे दिया गया। और अंग्रेजी भाषा की बात करें तो Namita Gokhale things to leave behind उपन्यास के लिए जो इसे जो है दिया गया। ये दोनों इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा जो है चार भाषा में अभी नहीं दिया गया, बीस में ही दिया गया है। चार भाषा कुछ बाद में जोड़ा जाएगा, जैसे कि उर्दू, मैथिली, गुजराती, मणिपुरी। आप जिस राज्य से हैं उस राज्य से रिलेटेड भाषा जो है आप जो है इंपॉर्टेंट है आपके लिए, वो देख लीजिएगा। वैसे अब है साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार, इसे भी जो है उसी दिन जो है घोषणा किया गया। तो इसमें जो है हिंदी में बात करें तो हिमांशु वाजपेयी को मिला है, अंग्रेजी में बात करें तो मेघा मजुमदार को जो है मिला है साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार। अब अगर बात करें बाल साहित्य पुरस्कार, अब अगर बात करें बाल साहित्य पुरस्कार तो हिंदी में जो है देवेंद्र मेवाड़ी को मिला है नाटक नाटक में विज्ञान का जो है ज्ञान देने के लिए। और अंग्रेजी में जो है अनीता वचरजनी को मिला है। किसको? अनीता वचरजनी को जो है मिला। किस जीवनी के लिए? तो Amrita Sher Gill rebel with a paint brush, Amrita Sher Gill rebel with the paint brush. तो ये जो है इतना जो है इम्पोर्टेंट है। अब आइए देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय कुछ पुरस्कार है जो कि January से है। वार्षिक नववर्ष सम्मान ब्रिटेन में जो है यह जो है पुरस्कार जो है दिया गया है ब्रिटेन की महारानी द्वारा। Order of the British Empire का सम्मान है। और अगर बात करें तो knight commander of the order British Empire का सम्मान किसे मिला है तो अजय कुमार कक्कड़ को, और यह जो है भारतवंशी है। अगर बात करें तो महारानी एलिजाबेथ द्वितीय ने नाइटहुड से भी सम्मानित किया है। तो किन किन लोगों को सम्मानित किया है तो ब्रिटेन के पूर्व पीएम टोनी ब्लेयर को और साइकिलिंग खिलाड़ी जैसन कैनी को जो है यह जो है पुरस्कार दिया गया। इसके अलावा जो है officer of the British Empire award I V A किसे मिला है तो एमा हायस को। इसके अलावा जो है member of the British Empire इस ये जो पुरस्कार है ये मिला है एमा राडुकानु को। तो ये जो है इतने पुरस्कार जो है ब्रिटिश के जो महारानी है ये जो है दिए हुए हैं, इस बार January में जो है प्रदान किए। अब देखिए, अब देखिए यह है rising fashion of the year award, ये किसे मिला है तो शालिनी सिंह को, जो कि पटना की रहने वाली है। और इस award का जो आयोजन कहाँ हुआ तो मुंबई में हुआ था। तो देखिए अब रैंकिंग सूचकांक चाहे कोई report है इनसे रिलेटेड जो है इसमें हम बात करेंगे। तो centre for the monitoring Indian economic report, ये जो report है दिसंबर में ही आ गया है। तो अगर बात करें तो यह जो है बेरोजगारी की report जो है प्रस्तुत करते हैं। तो फर्स्ट नंबर पे अगर बात करें बेरोजगारी में तो अभी जो है कौन है तो हरियाणा है। किसके अनुसार तो centre for the monitoring Indian economy report के अनुसार। और चौथा स्थान पे जो है बिहार है। अब देखिए हेल्थ index 2019 से 20 जो है यह जो है अभी जो है जारी किया गया। इसमें जो है देखिए नीति आयोग द्वारा जो है यह जो है जारी किया गया और इसका शीर्षक क्या था स्वस्थ भारत प्रगतिशील भारत। यह भी जो दिसंबर में ही जो है चौथा संस्करण था। और इसमें अगर बात करें तो बड़े राज्य, आपको याद रखना बड़े राज्य जो है 19 बड़े राज्य है और उस बड़े राज्य की सूची में जो है केरल को जो है प्रथम स्थान मिला है और बिहार को अठारहवां स्थान। अगर बात करें, अगर छोटे राज्य की बात करें तो फर्स्ट स्थान पर जो है मिजोरम है और सेकेंड स्थान पर त्रिपुरा। और अगर बात करें केंद्र शासित की तो फर्स्ट स्थान पर दादरा और नगर हवेली। अब देखिए Atal ranking of institution on innovation achievement 2021, यह जो है 29 दिसंबर को यह भी जो है पुरस्कार दिया गया। तो इसमें जो है फर्स्ट स्थान जो है किसे मिला है तो फर्स्ट स्थान जो है अगर पूरे विश्वविद्यालय की बात करें तो आईआईटी मद्रास को फर्स्ट स्थान है और थर्ड स्थान जो है आईआईटी दिल्ली को थर्ड स्थान। अगर अगर बात करें कृषि विश्वविद्यालय में तो फर्स्ट स्थान पर एच ए यू यानी हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हिसार, और सरकारी सहायता प्राप्त करने में जो फर्स्ट स्थान पर पंजाब और निजी स्ववित्त पोषित विश्वविद्यालय में फर्स्ट स्थान पर के आई I T Khurda. खेल से रिलेटेड है, 31 दिसंबर 2021 को श्रीलंका को हराकर भारत ने कुल कितनी बार क्रिकेट का अंडर 19 एशिया कप जीता? यह जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे पहले इस ये भी जो है क्वेश्चन जो आया हुआ है, तो आठवीं बार जो है भारत ने जो है अंडर 19 एशिया कप जीता है।
और कहाँ पर इस बार जीता है? तो दुबई अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में। दूसरा है ईस्ट बंगाल फुटबॉल मुख्य कोच मारियो रिवेस जो है ये जो है बने हैं। ईस्ट बंगाल फुटबॉल का जो मुख्य कोच कौन बने? मारियो रिवेरो जो है बने हैं। तीसरा है अंडर सेवेंटीन महिला फुटबॉल वर्ल्ड कप की मेजबानी कौन करेगा? तो भारत करेगा। ग्यारह से तीस अक्टूबर 2022 में जो है ये जो है भारत में जो है आयोजित की जाएगी। अब है पाकिस्तान के कप्तान किसने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है? तो तीन January 2022 को जो मोहम्मद हफीज जो है पाकिस्तान के कप्तान थे वो जो है संन्यास लिया। अब है सबसे तेज 100 कैच पकड़ने वाले भारतीय खिलाड़ी कौन है? तो ऋषभ पंत है जो, जो कि सत्ताईस मैच में ही जो है यह जो है सबसे तेज जो है 100 कैच पकड़े हैं। और इसके बाद अगर बात करें इससे पहले तो महेंद्र सिंह धोनी थे जिन्होंने जो 45 मैच में जो है 100 कैच जो है पकड़े थे। अब है श्रीलंका के बल्लेबाज किसने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया? तो भानुका राजपक्षा ने जो है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है। अब है महिला विश्व कप 2022 भारतीय महिला टीम की कप्तान कौन बनेगी? महिला विश्व कप जो आयोजित होगा चार मार्च से तीन अप्रैल 2022 में, तो उसका जो भारतीय टीम के कप्तान किसे जो है बनाया गया है? तो मिताली राज को और उप कप्तान के तौर पर हरमनप्रीत कौर को जो है बनाया गया है। अब देखिए वेस्टइंडीज पुरुष क्रिकेट टीम के मुख्य चयनकर्ता जो है किसे बनाया गया है? तो बल्लेबाज डेसमंड हैंस को जो है बनाया गया। अब देखिए इंपॉर्टेंट जो है संसद द्वारा जो पारित विधेयक है वो है चुनाव कानून संशोधन विधेयक जो है कब पारित किया। यहाँ पे क्वेश्चन ऐसे आएगा कि चुनाव संशोधन विधेयक जो है कब जो है पारित किया गया, तो आपको याद रखना है लोकसभा से 20 दिसंबर को, राज्यसभा से 21 दिसंबर को और 31 दिसंबर 2021 को जो है राष्ट्रपति से जो इसे जो है मंजूरी मिल गई। दूसरा है कि यह जो है इसका उद्देश्य क्या है यह विधेयक का, तो आधार कार्ड को वोटर कार्ड से जोड़ना एवं फर्जी वोटर्स का जो है पता लगाना। अब देखिए इस संशोधन के तहत क्या क्या हुआ, यह संशोधन जो है जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 और उन्नीस सौ इक्यावन का जो संशोधन संशोधन अधिनियम था उसको जो है संशोधित किया है। और इसमें जो है महिला सैन्य मतदाता के पति को जो है वोट करने का जो है अधिकार दिया गया। अब देखिए दूसरा है एनडीपीएस यानी कि नारकोटिक्स ड्रग्स एवं साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस विधेयक 2021, तो यह जो है 13 दिसंबर 2021 को लोकसभा से पारित किया गया और 31 दिसंबर 2021 को जो राष्ट्रपति जो है ये इसे जो है स्वीकृत कर दिया। और यह क्यों लाया गया था, तो त्रिपुरा हाईकोर्ट जो है आदेश दिया था कि इस इसमें जो है कुछ त्रुटियां थी उसे जो है दूर करने के लिए यह जो है लाया गया था। और यह जो है उन्नीस सौ पचासी में जो कानून बना था उसे जो है संशोधित किया और इसके तहत नशीली दवाओं से जुड़ी अवैध गतिविधियां जैसे कि नशीली पदार्थ की खेती, नशीली दवाओं का उत्पादन और इनसे जुड़े लोगों को शरण देना अपराध घोषित किया गया। इन सभी को जो अगर शरण भी देगा उन लोगों से जुड़े व्यक्ति को तो उसे जो है अपराध की श्रेणी में जो रखा गया। अब देखिए है, देखिए किस देश की अदालत ने अपने पूर्व राष्ट्रपति पेट्रो पोरोशेंको की संपत्ति राजद्रोह की आधिकारिक जांच सिलसिले में जब्त की? तो यूक्रेन की अदालत जो है उन्होंने अपने पूर्व राष्ट्रपति पेट्रो पोरोशेंको की संपत्ति को जो है जब्त कर। देखिए अभी समझौता हुआ है वाणी प्रकाशन समूह के द्वारा, तो उससे संबंधित है किस प्रकाशन समूह ने भारतीय ज्ञानपीठ ट्रस्ट के साथ भारतीय ज्ञानपीठ के विश्व प्रसिद्ध प्रकाशनों का एकाधिकारिक प्रकाशन अधिकारों के लिए समझौता किया? तो वाणी प्रकाशन समूह, और इसके चेयरमैन कौन है? अरुण माहेश्वरी। देखिए वान ज्ञानपीठ पुरस्कार के साथ जो है इन्होंने जो समझौता किया है। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना हुई थी 1943 में, और प्रथम पुरस्कार जो है इसमें जो किसे दिया गया था इसके तहत, तो जी शंकर कुरूप को, जो कि मलयालम भाषा के लिए दिया गया था, और यह जो 1965 में दिया गया था। तो इसमें है कि प्रकाश सिन्हा के नाटक सम्राट अशोका को जो, जो कि 2021 का साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है, वो प्रकाशित हुआ था उसका जो है पुस्तक, तो वाणी प्रकाशन से ही जो है वह जो है प्रकाशित हुआ था। अब है हिंद प्रशांत क्षेत्र में साझा हितों की रक्षा के लिए किन दो देश के डिफेंस फोर्स ने रक्षा समझौता किया है? तो अभी जो है दो देश ऑस्ट्रेलिया और जापान ने जो है क्या किया है, तो समझौता किया डिफेंस फोर्स, दोनों की डिफेंस फोर्स एक दूसरे के बीच जो है समझौता किया 6 January 2022। बहुत ही इंपॉर्टेंट किताब जो है प्रकाशित हुआ है, तो accelerating India seven years of Modi government बोलता है उसका लेखक कौन है, तो उसके लेखक कौन है, तो पूर्व केंद्रीय मंत्री जे अल्फोंस। और यह जो है किसके द्वारा प्रकाशित किया गया है, तो ओके ब्रिज प्रकाशन के द्वारा जो है प्रकाशित किया गया। इसमें देखिए कितने क्षेत्र हैं, तो इसमें जो 25 क्षेत्रों पर जो है उन्हें जो है चर्चा किया है कि मोदी के 7 साल जो हुआ है उसमें जो है किन किन क्षेत्रों पर जो है ध्यान दिया गया, तो यही सब जो है उस बुक में जो है लिखा। एक सप्ताह के अंतर्गत जितने भी जो है दिवस जो आते हैं वो देखिए, विश्व ब्रेल दिवस जो है 4 January को जो है मनाया गया है। और सबसे अगर बात करें तो यह जो प्रथम ब्रेल दिवस कब मनाया गया था, तो प्रथम ब्रेल दिवस जो है 2019 में मनाया गया था। और अठारह सौ उनतीस में जो पहली बार जो ब्रेल लिपि जो है प्रणाली जो है प्रकाशित हुई थी, कब? अठारह सौ उनतीस ईस्वी में। और अगर बात करें तो 1 January को कौन सा दिवस मनाया गया था, तो अंतर्राष्ट्रीय सार्वजनिक डोमेन दिवस जो है मनाया गया, या कहें तो वैश्विक परिवार दिवस भी इसी दिन जो है मनाया गया। अब देखिए अंतरिक्ष कार्यक्रम से रिलेटेड है कि 3 January 2021 को रक्षा मंत्री ने देश के किस विश्वविद्यालय में कल्पना चावला के नाम पर स्पेस रिसर्च सेंटर का उद्घाटन किया? तो किस विश्वविद्यालय में, तो चंडीगढ़ विश्वविद्यालय में जो है यह जो है उद्घाटन किया। ये निर्वाचन से संबंधित है, तो अभी जो हाल ही में जो है बिहार निर्वाचन विभाग जो है अपना जो है मतदाता सूची जो है जारी किया। उसके अनुसार बिहार में कुल मतदाता की संख्या कितनी है, मतदाता की बात कर रहे हैं हम, जो जनसंख्या की बात करने नहीं कर रहे हैं, मतदाता की। तो मतदाता की संख्या है सात करोड़ तिरसठ लाख अट्ठाईस हजार सात सौ उनासी, कितना है उनासी। अब देखिए इसमें पुरुष कितना है तो वो देखिए, और महिला कितना है, तो पुरुष है चार करोड़ सतहत्तर हज़ार सात सौ है और महिला कितना है, तीन करोड़ बासठ लाख अड़तालीस हज़ार दो सौ उनचालीस। अगर बात करें मतदाता की बात कर रहे हैं, किसकी मतदाता, एक सौ पुरुष मतदाता पर कितने जो महिला मतदाता है, तो नौ सौ चार जो है यह जो है, है मतलब क्या आपका इसका रेशियो जो है सही नहीं है, एक तरह से कंट्रोल में नहीं है। अब देखिए बूथ की संख्या बात करें बिहार में तो सतहत्तर हज़ार दो सौ इक्कीस, अगर ट्रांसजेंडर मतदाता की बात करें तो सत्ताईस सौ चालीस है। और इसी आधार पर जो है उन्होंने जो बिहार की भी जो है आबादी भी जो है इसके अनुसार, किसके अनुसार, राज्य निर्वाचन विभाग के अनुसार जो कितनी है, चौदह करोड़ इक्यानवे लाख इकतालीस हजार तीन सौ सैंतीस है। अब देखिए दूसरा है चुनाव आयोग संसद और विधानसभा चुनाव के लिए खर्च सीमा जो है दस परसेंट बढ़ाई गई। क्या? तो दस परसेंट जो है अभी जो है बढ़ाई गई है, किसमें, तो संसद में और विधानसभा चुनाव के लिए जो है चुनाव आयोग ने जो जारी किया है। तो देखिए बड़े राज्य में जो संसदीय चुनाव के लिए कितना सीमा जो है तय किया गया, तो पंचानवे लाख जो है आप खर्च करिएगा, और छोटे राज्य पचहत्तर लाख। किसके लिए, तो संसदीय चुनाव में जो है इतना जो है खर्च, और विधानसभा में तो चालीस लाख बड़े राज्य के लिए और छोटे राज्य के लिए जो है अट्ठाईस लाख। और यह कब जो है, तो सात January 2022 को जो यह जो है जारी किया है चुनाव आयोग ने। कोविड से रिलेटेड है, देश ने कितने दिन में 150 करोड़ कोविड टीका लगाया है, तो ग्यारह महीने तेईस दिन में जो है देश ने जो है 150 करोड़ कोविड का टीका जो है लगा दिया। और इसका डेट इंपॉर्टेंट है आठ January 2022 को। अगर पूछे कि फर्स्ट टीका कब लगाया था कोविड का, तो 16 January 2021 को, और सबसे पहले जो स्वास्थ्यकर्मी को लगाया था। उसके बाद बात करें कि 100 करोड़ का टीका कब लगा, तो 21 अक्टूबर को। कितना, 21 अक्टूबर 2021 को। और 150 करोड़ तो 8 January 2022। यानी कि राज्य व्यवस्था से है, जो कि डायनामिक क्वेश्चन बन सकता है कि पटना हाईकोर्ट में जजों की संख्या जो वर्तमान में कितनी हुई है, तो देखिए वर्तमान में जो छब्बीस हो गई है। नए जज के रूप में किसे जो है नियुक्त किया गया, संजीव प्रकाश शर्मा को। वर्ष 2021 में हाई कोर्ट में कितने न्यायाधीश की नियुक्ति हुई है, वर्ष 2021 में, पूरे 2021 में, तो हाई कोर्ट की अगर बात करें तो 120 न्यायाधीश की नियुक्ति जो है 2021 में हुई है। और अगर सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो 9 न्यायाधीश की नियुक्ति जो है 2021 में हुई है, 22 में नहीं। अब देखिए बिहार में ग्राम पंचायत की संख्या वर्तमान में कितनी है, मतलब कितनी ग्राम पंचायत जो कार्यरत में है, तो आठ हज़ार सड़सठ जो है कार्यरत में है। पंचायत समिति की बात करें तो पाँच सौ चौंतीस है। जिला परिषद की बात करें तो अड़तीस जिला परिषद है। और जितना जो ग्राम पंचायत की संख्या है ठीक उतना ही जो ग्राम कचहरी भी जो है इस बार से जो है कार्यरत में है। डायनामिक क्वेश्चन जो बन सकता है जो कि है परिवहन से, चार January 2022 को मोदी त्रिपुरा में किस हवाई अड्डे पर निर्मित नए एकीकृत टर्मिनल भवन का उद्घाटन किया, तो महाराजा वीर विक्रम हवाई अड्डा टर्मिनल।
अब है पाँच January 2022 को लखनऊ कानपुर एक्सप्रेस की आधारशिला किसने रखी है? तो रक्षा मंत्री एवं केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्री नितिन गडकरी जो है उन्होंने जो है रखी है। कितने की परियोजना थी? तो 1935 करोड़ रुपए की। अब बिहार में दूसरा टाइगर रिजर्व जो है कहाँ बनेगी? तो बिहार में दूसरा टाइगर रिजर्व जो है कैमूर में बनेगा। पहला टाइगर रिजर्व बिहार का कौन सा है? तो वाल्मीकि नगर है। अगर बात करें तो देश में जो है कितने जो है रिजर्व टाइगर रिजर्व है? तो इक्यावन जो है टाइगर रिजर्व है। अगर बात करें तो बिहार राज्य का विद्युत ऊर्जा में केंद्रीय कोटा कितनी है? मतलब केंद्र सरकार के द्वारा जो है बिहार राज्य को कितना जो है मिल रहा है? तो देखिए सात हज़ार मेगावाट है। इंपॉर्टेंट है, आप इसे इग्नोर नहीं करिएगा क्योंकि कभी कभी क्वेश्चन आ जाता है ऊर्जा से, विद्युत ऊर्जा से। तो अब देखिए बिहार को कितना आवश्यक ऊर्जा है, मतलब कितना आवश्यकता है बिहार को कितना विद्युत, तो पैंसठ सौ मेगावाट है, लेकिन इसे जो है केंद्रीय कोटा कितना है? सात हज़ार मेगावाट है। तो मतलब कितना सरप्लस ऊर्जा हो गया? तो पाँच सौ मेगावाट जो है ज़्यादा है। इकोनॉमिक्स से क्वेश्चन है कि वर्ष 2021 में भारत ने कितना सोना जो है आयात किया, मतलब दूसरे देश से मंगाया है, तो दस सौ पचास टन। 2022 में जो है चार सौ तीस टन जो है मंगाया था। और अगर बात करें तो यह जो कितना अरब डॉलर का है 2021 में, तो सर तो पचपन दशमलव सात अरब डॉलर का जो है सोना जो है भारत ने आयात किया है। तो और अगर बात करें कि सोने की खपत या आयात में भारत का स्थान कितना है, तो दूसरा नंबर है, इंपॉर्टेंट है। सोने की खपत या आयात में भारत का स्थान कितना है, तो दूसरा स्थान है। अब है January 2022 के अनुसार भारत की जीडीपी कितनी है, तो 2.72 ट्रिलियन ट्रिलियन डॉलर। क्या है? 2.72 ट्रिलियन डॉलर। और अगर बात करें तो दुनिया की बात करें तो सातवां स्थान जो है दुनिया का रखता है। शीर्ष की अगर बात करें, क्योंकि इंपॉर्टेंट ऐसे टाइप के क्वेश्चन आ जाते हैं, तो बीस दशमलव फोर नाइन ट्रिलियन डॉलर जो है। अब देखिए तीसरा है January 2022 के अनुसार दो हज़ार इक्कीस बाईस में राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय ने देश की आर्थिक वृद्धि दर का अनुमान कितना लगाया है, तो 9.2 प्रतिशत है, जबकि आरबीआई ने अनुमान लगाया है 9.5 जो है भारत का जो है 2021 से 22 में जो है वृद्धि दर जो है होगा। तो जितने भी थे सात January तक एक सप्ताह का current अफेयर इंपॉर्टेंट उसे जो है हम इसमें जो है बता दिए हैं। अगर आपको लगता है कि इससे हमें हेल्प मिला तो शेयर करिए, लाइक करिए।